हाय फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे सेंगरी आलू की सब्ज़ी। ये सेंगरी की फलियाँ जो है सर्दियों में आती हैं और ये मूली के पेड़ पर लगने वाली फलियाँ होती हैं, जिन्हें खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। इनको खाने से हमारा पेट भी ठीक रहता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक, शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने सेंगरी की फलियाँ ली हैं और इसको मैं इस तरह से हाथ में लेकर इकट्ठा कर लूँगी। हमें इनको काटना है। तो देखिए हमको इस तरह से इसको हाथ में ले लेना है और अब इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देना है। तो मैं इस तरह से इनको छोटा-छोटा करके काट लूँ। बड़ी ही आसानी से कट जाती हैं और इनको काटना मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए मैं इनको काट लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से हमको काटना है। हमें इसकी मोटा-मोटा ही भाग काटना है और पतला भाग है इसको नीचे से हमको नहीं काटना है। तो अब हम छील लेते हैं आलू। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सारे आलूओं को छील लिया है। अब मैं इनको काट लेती हूँ। तो यहाँ पर हमारे आलू भी कट कर तैयार हो गए हैं। तो अब चलो सब्जी बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच मैंने ऑयल का डाल दिया है। इसको हम गरम कर लेते हैं। गरम होने पर मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। जीरा चटक जाने पर हम इसमें कटी हुई प्याज डालेंगे। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज इसमें काट कर डाला है और अब हम इसमें चार पांच हरी मिर्च भी कटी हुई डाल देंगे और थोड़ा सा लहसुन भी इसमें डाल देंगे। अब हम इसको चला देते हैं और हल्का गुलाबी होने तक इसको भून लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी प्याज हल्की ब्राउन हो गई है। तो अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच ही इसमें मैं मिर्च डालूँगी और मैं इसमें डालूँगी अब आधा चम्मच गरम मसाला डाल दूँगी और मैं एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालूँगी और स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी और इनको अच्छी तरह से मिला लूँगी। और मैं इसमें डाल दूँगी हल्का सा पानी और पानी डालने के बाद हमें मसाले को बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा मसाला काफ़ी अच्छी तरह से भुनकर तैयार है। तो अब हम इसमें अपनी कटी हुई फलियाँ डाल देंगे।
तो इन सारी सब्जियों को मैंने पहले धो लिया था, अब मैं इसमें डाल देती हूँ। इसके बाद इनको हम मिक्स करेंगे। तो मैंने सारे फलियों को डाल दिया है। अब इनको अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं और मिलाने के बाद हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू को हमें छोटा बड़ा नहीं काटना है, एक सा साइज इसका रखना है, नहीं तो हमारे कोई आलू गल जाएगा और कोई सा हमारा आलू कच्चा रह जाएगा। इस वजह से हमको एक जैसा आलू काटना चाहिए। अब हमें अच्छी तरह से इनको मिला लेना चाहिए, जिससे कि इसका मसाला सारा इसमें मिक्स हो जाए। सब्जियों को डालने के बाद हमें थोड़ा सा इसको भून लेना है और फिर ढक के रख देना है। तो ये देखिए, हमने इस सब्ज़ी में ज़रा भी पानी नहीं डाला था और फिर भी इसमें कितना पानी छूट गया है। तो सब्जियों में हमें पानी ज़रा भी नहीं डालना चाहिए और जब पानी की ज़रूरत हो तभी हमें पानी डालना चाहिए, बल्कि धीमी आंच पर भाप से ही हमको सब्जियों को पका लेना चाहिए। फिर से हम इसको कर देते हैं कवर। थोड़ी थोड़ी देर बाद हमको सब्जी को पलट कर देखना है। तो तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी पकने लग गई है, थोड़ी बहुत ही कसर बस इसमें बाकी है। अब इसको थोड़ा सा पलट देते हैं और थोड़ी देर के लिए और इसको हम पका लेते हैं। तो पाँच मिनट और पकाने के बाद देखिए सब्ज़ी कितनी बढ़िया सी यहाँ पर हमारी पककर तैयार हो गई है। बहुत ही बढ़िया सी सब्ज़ी ये हमारी लग रही है। खाने में ये बहुत ही अच्छी है, इसे खाने से पेट भी साफ़ होता है। देखिए हमारे आलू भी अच्छे से गल गए हैं। बस इसी तरह से हमको इसको पका लेना है। और तो चलिए अब इस सब्ज़ी को हम निकाल लेते हैं और गैस को कर देते हैं बंद। तो अब हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए बहुत ही बढ़िया हमारी सब्ज़ी गर्मा गर्म बन के तैयार है और गरम गरम खाने में ये बहुत ही अच्छी लगते हैं। पूड़ी, पराठे, रोटी किसी के भी साथ आप इसको खा सकते हो। इससे हमारा पेट बहुत ही बढ़िया रहता है और बहुत ही ज़्यादा ये सब्ज़ी फ़ायदेमंद होती है। मूलियाँ खाना हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। मूली हाजमा करती है, तो इस वजह से मूली की फलियाँ, मूली की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट कीजिए। तो इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। इसी तरह से आसान सी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आती रहती हूँ। हर प्रकार की सब्ज़ी मैं आपको यहाँ पर बनाकर दिखा देती हूँ। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching friends.